Hey guys, how are you? I am Rakesh Jangpangi. Welcome to Jangpangi Education Hub. आज है 21 जनवरी 2021। 21 जनवरी 2021 को मैंने जितने भी जनरल अवेयरनेस के क्वेश्चन डाले हैं वही सभी क्वेश्चन आप सभी के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो प्लीज आप इस वीडियो को पूरा देखें। तो चलिए शुरू करते हैं आज के सवालों से।
सर्वोच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या बढ़ाने की शक्ति किसके पास है? इसका जो राइट आंसर होगा वो है संसद, यानी कि ऑप्शन सी जो होता है वो हमारा राइट आंसर होगा। संसद ने 1956 में अन्य न्यायाधीशों की संख्या को 10 गुना तक बढ़ा दिया था। जैसे 1960 में ये कितना हो गया था? 1960 में ये 13 हो गई थी और 1977 में ये 17 हो गई थी और 1986 में 1986 में ये 25 तक हो गई थी। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। भारतीय संसद के कानून को किसके द्वारा असंवैधानिक घोषित किया जा सकता है? इसका जो राइट आंसर होगा वो है न्यायिक समीक्षा के द्वारा, यानी कि ऑप्शन बी जो होता है इसका राइट आंसर होगा। न्यायिक समीक्षा न्यायपालिका की शक्ति को संविधान की व्याख्या करने और विधायिका और कार्यकारी शून्य के ऐसे किसी भी कानून या आदेश की घोषणा करने के लिए संदर्भित करती है यदि यह भारत के संविधान का विरोध करता है। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। भारत के निम्नलिखित मुख्य न्यायाधीशों में से किसने भारत के राष्ट्रपति के रूप में भी कार्य किया है? इसका जो राइट आंसर होगा वो है न्यायमूर्ति एम हिदायतुल्ला, यानी कि ऑप्शन ए जो होता है हमारा राइट आंसर होगा। ये है न्यायमूर्ति एम हिदायतुल्ला। मोहम्मद हिदायतुल्ला 25 फरवरी 1968 से 16 दिसंबर 1970 तक भारत के 11वें मुख्य न्यायाधीश और भारत के छठे उपराष्ट्रपति थे। 11वें मुख्य न्यायाधीश और भारत के छठे उपराष्ट्रपति थे। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। खरीफ फसलें बोई जाती हैं। इसका जो राइट आंसर होगा वो है दक्षिण पश्चिम मानसून के प्रारंभ के समय, यानी कि ऑप्शन ए जो होता है हमारा राइट आंसर होगा। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। संगमरमर किसका रूपांतरित रूप है? संगमरमर चूना पत्थर का रूपांतरित रूप है, यानी कि ऑप्शन डी जो होता है हमारा राइट आंसर होगा। संगमरमर का रूपांतरित चूना पत्थर है जो काफी शुद्ध कैल्साइट कैल्शियम कार्बोनेट का एक क्रिस्टलीय रूप CaCO3 से बना है। ठीक है, CaCO3 से बना है। इसका उपयोग मूर्ति कला के लिए, भवन निर्माण सामग्री के रूप में और कई अन्य अनुपयोगों में किया जाता है। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। इंटरनेशनल डेट लाइन क्या है? इसका जो राइट आंसर होगा वो है 180 डिग्री देशांतर है, यानी कि ऑप्शन डी जो होता है हमारा राइट आंसर होगा। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं।
एक व्यक्ति जो नक्शा उकेरता है या चार्ट बनाता है उसे क्या कहा जाता है? इसका जो राइट आंसर है वो है कार्टोग्राफर, यानी कि ऑप्शन बी जो होता है इसका राइट आंसर होगा। ये है कार्टोग्राफर। कार्टोग्राफी नक्शे बना रहा है। अतीत में नक्शे हाथों से खींचे जाते थे, लेकिन आज अधिकांश मुद्रित नक्शे कंप्यूटर का उपयोग करके बनाए जाते हैं और लोग आमतौर पर कंप्यूटर स्क्रीन पर नक्शे देखते हैं। मानचित्र बनाने वाले को कार्टोग्राफर कहा जाता है। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। निम्नलिखित में से किसकी उपस्थिति में उपराष्ट्रपति शपथ लेते हैं? इसका जो राइट आंसर है वो है राष्ट्रपति, यानी कि ऑप्शन ए जो होता है हमारा राइट आंसर होगा। अब राष्ट्रपति की बात की गई तो भारत के राष्ट्रपति कौन है? भारत के राष्ट्रपति है रामनाथ कोविंद। ये है रामनाथ कोविंद भारत के राष्ट्रपति। अब बात की गई है लोकसभा अध्यक्ष की। हमारे भारत के लोकसभा अध्यक्ष कौन है? हमारे भारत के जो लोकसभा अध्यक्ष हैं वो है ओम बिरला। ये है ओम बिरला हमारे भारत के लोकसभा अध्यक्ष। अब बात की है भारत के मुख्य न्यायाधीश की। हमारे भारत के मुख्य न्यायाधीश कौन है? शरद अरविंद बोबड़े। ये हैं शरद अरविंद बोबड़े हमारे भारत के मुख्य न्यायाधीश। अब है अटार्नी जनरल। हमारे भारत के अटार्नी जनरल कौन है? हमारे भारत के जो अटार्नी जनरल है वो है के के वेणुगोपाल। ये है अटार्नी जनरल के के वेणुगोपाल। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अखिल भारतीय तृणमूल कांग्रेस की स्थापना किस वर्ष में हुई थी? इसका जो राइट आंसर है वो है 1998, यानी कि 1998। ऑप्शन डी जो था वो हमारा राइट आंसर है। अखिल भारतीय तृणमूल कांग्रेस एक भारतीय राजनीतिक पार्टी है जो पश्चिम बंगाल में स्थित है। 1 जनवरी 1998 को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के एक टूटते हुए गुट के रूप में स्थापित पार्टी का नेतृत्व इसके संस्थापक और पश्चिम बंगाल की वर्तमान मुख्यमंत्री ममता बनर्जी द्वारा किया जाता है। यह है ममता बनर्जी, पश्चिम बंगाल की वर्तमान मुख्यमंत्री। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस किस राजनीतिक समूह का एक हिस्सा है? इसका जो राइट आंसर है वो है यूनाइटेड प्रोग्रेसिव अलायंस, यानी कि ऑप्शन ए जो होता है इसका राइट आंसर होगा। संयुक्त प्रगतिशील गठबंधन यूपीए भारत में केंद्र वाम राजनीतिक दलों का एक गठबंधन है जो 2004 के आम चुनाव के बाद बना। यूपीए की सबसे बड़ी सदस्य पार्टी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस है। राष्ट्रीय अध्यक्ष सोनिया गांधी यूपीए की अध्यक्ष है। ये है सोनिया गांधी यूपीए की अध्यक्ष।
आपको वीडियो कैसी लगी? अगर आपको वीडियो बेहद पसंद आई तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए और हाँ, बेल आइकन को दबाना ना भूलें। Thank you for watching this video.